प्रणाम नमस्कार गुड मॉर्निंग सु प्रभाद सु स्वागतम कहते हुए हम विजिया भारती आप सब के हुदे सभिवादन करतानी और आज के भी हाने भी हाने में स्वागत करतानी और हम अजीत आनंद भी आपके प्रणाम करतानी स्वागत करतानी और एह बात कि इतना सबस्क्राइब कि हम ने के परिवार के हरेक सदस सही सनर पर टीवी को लुगे tota Lawrenceриइं क्लिफ देखे खाती आनि कि आशिरवाद दे रहाल वनी तो हमने के से बहुत खुशी और भी इसれて बाद देवर जी कि चाहे मिघाले होखे की तिरिप्रा होगे की नागा लेंड होके की कश्मीर होके के कमारी हो perse तरीटेस होके की राजस्थान होगे रहें हे जगह पे ढार देखे व्हाले देखे वाला आपना दर्शक लोग के संख्या Be बहुत बहुत जादा और हमने के धेर सारा प्यार और आशिरवाद में लेला यह बात के हमने के भगवान से कामना करता निजा आशिरवाद मांगता निजा है भगवान देश के कौनों को ना में विदेशों में भी हमने के घर के लोग विठलवा तो स्वस्त रहे देखत रहे हमने के बिहाने बिहाने और चली देखा जाब आज के विशेश आकर्सन के एक जलत हर्याना राज के एतिहासिक जिला हो गुर्षित आज हम नवजाच शिशू के होने वाले बिमारी के बारे में बात करेंगे जलत के पस्चाथ फिर रवा सबके वापसी भाइलबा बिहाने बिहाने के अंगना में और देवर जी को देखके कुछ लगता है जाते जाते बोलेंगे अ मत कहावी चुप रहा अभी एतने भरतारा से गौहार करा कि बहुत जे फैसन कईले बढ़ू अम्मार जे बनावटी ज तो अच्छा लागता भाउजी भाई सजीत देवर के अच्छा लागता करी लेकिन एक साथे साथे बढ़ियां से गाना सुनावा जाना से कार्शक्रम में चार चान लाग जाए अच्छा लो आवे आधिराहत बटावे जटनी राइ ओ छेलो आवे आधी रात पटावे चटनी ओ गोरिला ए सैया लोडी पट्याला चटनी चटनी पाटे तो गोरि पोधी नादी बाट चटनी बाटे तो गोरी पोधी नादी बाट ओ नो खालू मारी गोरी खालू लागोरी ओना तो खाद मारे गोरी खालू लागोरी ओ गोरे आए सैया लोडी पट्याला चटनी व थेलो आवे आधी राथ बता वजेट ने रहे पाँच रे पचीस की रखेडी मंगाई हो पाँच रे पचीस की रखेडी मंगाई रे मारी मन की मन में रे गई रे पचाला को होरी पचलो आवे आधी राथ बता वजेट ने रे पचालो आवे आधी राथ बता वह जटेट ने वा भोजे वा जब अर्दा सुवा सुवा एतना वड़ी है रास्थानी जे तु हमने के फोक सुनाई लू एसे एक दम चार चांद लाग गयल और बहुत बहुत शुक्रिया धन्यबाद और तीलो को भी नमस्कार एक बार फिर से वा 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 जीते रहे जीते रहे जीते रहे मेरे देवर जी अरी राजस्थानी गीत का मतलब आपको समझ में आया ना ही एक जगे हम क्यों खन-खन-खन-खन-खन कुछ लटी वाले बात के लिए इतना वस्कार चैलो आवे आधी रात बटावे चटनी मतलब पती जो है आधी रात को घर आता है और पत्नी से कहता अभी तुम सिल्वट्टा पर हाथ से चटनी पीशो तब मैं भोजन ग्रहंड करूंगा आच्छा थे ही बतिया के भुजबुरी में कहें तो कहले जाके सुनता रूँ हो लेगे लिसके मजा आई खाय में काहे काहे के पीरह न नीन हम रात के अधारात के हराम करी तो ना मन्बू ना मनें नामन्बू सेहत बिगर जाए दर्शक लो बहुत बढ़े आती थी कि आगमन भीयों खेलबा लेकिन उसे पहले सेहत सुधारती बचली कई या मिलके यो कि और कि अ हम सुरनस्कार सिख्शा राहल वनी पवहला शटेप बार प्रणाम आशन के एक साइड से हाथ ले जाके उपर ले जाके हात केऔप ह absencehwa abroad अ ड़्यांच के आण्हेन Self एन नार्मल रही समन मre states लेके हाथ के उपर उठाव जई हस्त व्थानग ऐध़ DP एकर आमें पूरा पेट के मांस पेसी खिचा रहल भिया पेट के पूरा लाव मिले लैसे सांस के गति समान ने हो जाई जाई एकरा बाद से तिसरा स्टेप पाध हस्तासन सांस छोड़ के सामने जुके के बाद अगला स्टेप चोथा अस्व संचालन बाया पेर पीशे जाई आए शास लेवे के बाद सांस अंदर सांस के प्रति सजक्ता हमेशा पांचवा आसन परवत आसन दूनों पैर के पीशे ले जाके पंजा और येडी दूनों जमीन पर दरदन बिल्कुल अंदर सांस छोड़ दे अस्टांग नमस्कार दूनों घुटना जमीन पर कमर उपर रही सीना जमीन पर ठुट्ड़ जमीन से लागा रही ये सांस छोड़ देवे के बाद सांस ले के भुजंग आसन साथवाइश्टेप भुजंग आसन के आठवाइश्टेप सांस छोड़ के परवात आसन मुँवाइश्टेप में बाया पैर के सामने ले जाये के बाद अस्वसंचालन सांस ले के दसवाइश्टेप दूनों पैर के सामने लिला के पाद हस्ट आसन सांस छोड़े के भय में कि सांस लेके उपर लह थस्त उत्थान आसन सामने से पेट के मसल के चाला प्रेट के मसल के उपर पूरा यह लेला एफ प्रणाम आसन वारह हुआइश्टेप कि प्रतेक आसन के आपन अलग-अलग लाफ बटे रिलेक्स हाथ के पकड़ लेला काम बागे सामने बायां हाथ के कलाई जाहिना हाथ से पकड़े के बार शरीर के धिला शोड़ देवे के बार प्रणाम आसन में मन के कागरता बनेला यूग तो होगी लकेन तो मनमुकि ना मनबु ना मानें ना मन ना मनें ना मनबु का दिन राथम छट्णी पिसी स्मार करी बनाई हमारे लुए ना मेकप कड़ा हो जाई और अगर हम मुनवर ताज जी के बुला दी आज की अती थी गर उप में तब मनबू की ना मनबू गाना सुनके उपर तब तब माझ जाए माझ जबू तब तब एक का तीन तरह के तीन स्वाद के चक्ड़ खिला हैं तरह के मुनवर भिया के चली बुलावल जाता और बुला के गाना सुनल जाता हर मोड पे यहां अबू हर मोड पे यहां अबू चली संभल संभल के हर मोड पे यहां अबू चली संभल संभल के हर मोड पे यहां अबू चली संभल संभल के हर मोड पे यहां अबू चली संभल संभल के हर मोड पे यहां अबू चली यह संभल संभल के भिरते हैं कितने का दिल भिरते हैं कितने का दिलू चेहरे बदल बदल के भिरते हैं कितने का दिलू चेहरे बदल बदल के कर दो कर दो कर दो था इंतिजार उनका तरवाजे में नजर थी काटी है रात मैंने काटी है रात मैंने कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि आर्मोर पे याँ अगर चली में समभल सब्द्रें चलिए सभल सभल के चलिए सभल सब्रेणें वाह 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 दर्शक लो आज बिहाने भीवाने में हमने के आप हें लून के आधेश के हिसाब से बोलो ले बनी जा अपना बड़ेilot की आपना अतिती के जहां के नाम बटे मुनवर ताज भाई बहुत बहुत आपके सागत बाभी है नमस्कार, सलाम अलेकुम मुनवर भाई हम लोगों को तो आपका पिछली बार आना, गीत, सुनना आपसे बहुत अच्छा लगा और अपने दर्शकों को भी अच्छा लगा हमारे देवर जी तो दिन रात गुन गुन आते ही राते थे आपके गाने आपको कैसा लगा और आपका जब कारेकरम टीवी पर आया तो लोगों के तरफ से आपको कैसा रेस्पांस मिला तक तो हर जेगे से फोन ही फोन आ रहा है हमारे पास कब प्रगाम आप करेले हो रहा है, कब प्रगाम आप करेले हो रहा है इनका से बात्चीत आगे भी करब और गीद भी सुनों लेकिन अभी आए मिल जूल के चल पड़ी यात्रा पर हर्याणा राज के एतिहासिक जिला हो कुर्छेत्र कौरोन के नगरी भेला की कारण एकरा के कुर्छेत्र कोहल जाला महा भारत भगवान स्रिक्रिष्ट के गीता उपदेश और सक्त पीठ तीनन के संगम हो कुर्छेत्र इह एको आईसन तीर्थ अस्थल जिकरगाथा विस्सु विख्यात हो भगवान संकर के अनादर से अहद भाहिल सती के एको पीठ इह हो भगवान स्रिक्रिष्ट के सार्थी के रूप में देखे के सुओसर भी एही भूम के नसीब भाहिल एही जिसे विदा भाहिल रहलन वान सैया पर लेटे परम आदरणिये भीष में पितामा ब्रह्म सरुवर इह उजगो हो जहुआ ब्रह्मा जी आपन पहला यग करवईले रहुआ इस सरुवर में गीता जैन्ती, अमावस्या और सूरिक रहन के दिन स्नान कैला पर सुभ मानल जाला एह जाए स्थापित बा एको अत्यमत सुन्दर सिव मंदिर मानल जाला कि एमें इस्थि सिवलें की स्थापना स्वयम ब्रह्मा जी कैले रहलन प्रतेख संध्या एज़ा होके वाली आरती में सामिल होके खातिर आवेले देश के कोना कोना से स्थालुगर आरती के बाद आयुदोला दीवदान भीस्म कुंड इह उजगह जवा महाभारत काल में बाण सहीया पलेटे भीस्म पितामा खातिर अरजुन आपन बाण से धरती से गंगा जल निकाले रहलन एही से एक नाम पढ़ गयल नरकटरी बान गंगा भीस्म कुंड एक लागे इस्थापित बाण हनमान जी के पंच मुखी मोलती इह जोति सर एवट व्रिष्ट के नीचे भगवान कृष्ट अरजुन के गीता का पाठ पढ़ावले रहलन यात्रा से वापसी और आज की अतिति मुनवर ताज भीया इसयर फ्रेकार की गाह्य के गाश के गाशे वाट ने दोपीता अंधि पहले भी की अगावट रहनी नहीं पिता जी कि हमदे नहीं टो पिता जी और मामू भी इसी प्रकार की गाय की गाते थे या कुछ अलगङ गनेदेने नेयं यह मंदेन तो हमारे पिता जी जो उनका अगाईन था वो फारसी शब्दों में गाया करते थे आप मंच पर कौन और कम पर प्रस्तूति आपके बाधे जैसा भी जो चाहे बोचपुरी जाहे बोचपुरी चाहे बोचपुरी भी गा लेते हैं घरल भी गाते हैं अपना जो पेटन है धार पब्लिक खातिरगावेला मुझे क्या अच्छा लगता है इनको क्या अच्छा लगता है एक स्वांतर सुखाई के लिए गाता है आपको किस तरह के गायकी से सुख मिलता है अपने आप में लेकिन अब हमने के थोड़ा सा आपसे डिमार्ड करम से एक अच्छा सा गाना है किसको दिल दिया जाए किसको दिल दिया जाए सोचना जरूरी है ये भी काम ऐसा है जो बड़ा जरूरी है लागाई जरूरी है करते हैं उनको अपना चेहरा भी देखना जरूरी है किसको दिल दिया जाए सोचना जरूरी है प्यार का जजबा नया रंग सिखा देता है अजनबी चेहरे को महबूब बना देता है अपने चेहरे के किसे दाग नजर आते हैं वक्त हर शक्स को आईना दिखा देता है का बात भोजी बहुत बढ़िया और दर्शक लोग अब देखी पंडित जी के जब आगमन हो के इलबा तो देरी ना करते हुए चल जाओ जानल जाओ आज के दिन भर के भविस्सफल आपन कार्ज क्रम गोचर में और मुनवर ताज जी आज कहती थी वाने मुनवर भीया आप कि आप कैसेट करेखाते दिल्ली कुछ दिन रनी हैं कौन-कौन दुचार को कैसेट जो नावता नाम बताएं कि हम नहीं के दर्शक लोग के मौका में लेटा खर दिलो जाके आहमनी ओके और हमनी करता हम तो मांगें आप से अभी नया अलबम हमारा रहा है छोटे मजजिश साहब के साथ जिसमें बड़ी मेहनत करनी पड़ी कमसकर 15 दिन का ये रियाज हुआ है मदीने के दुलहा खौजा तो एक ही गाने में दोनों डुएट वोकल दो हैं यह पहली बार ये दो जिन्स का डुएट है इसके अंदर साहिए जिन्स का डुएट तो होता है लेकिन ये अब भिहार और महाराष्ट ये जाए आफंड़ाश है रियाज में आप लोगों ने ये तै़ किया हुआ होगा कौन सी हरकत आप करेंगे किस पंग्टी को आप कैसे बहुत जैंगे उन्हों ने अपनी हरकत की है मैंने अपनी हरकत कि यह यह अं Lazar गतर उन्हा हरकत से इसमें करते कि अपने साथ रहते हैं और तभी कलाकार कुछ नए करामात करते हैं और मिनवर्वज ताज भाई आयल बानीत हमने की कोशीश रहे diy कि ज्यादा ओठा ताली यानिकि ज्यादा ज्यादा बड़िया बड़िया गाना सुन ली इंद अभी का थरा वह सुन आई आपको तेरी आरुजू करे वो तेरी आरुजू करे वो जिसे तजिर्बा नहीं है तेरी आरुजू करे वो जिसे तजिर्बा नहीं है तेरी आरुजू करे वो जिसे तजिर्बा नहीं है तेरी आरजु करे वो जिसे तजरुबा नहीं है तेरी आरजु करे वो जिसे तजरुबा नहीं है मैं यकीन कैसे कर लूँ के तुबे वफा नहीं है मैं यकीन कैसे कर लूँ के तुबे वफा नहीं है आओ खरीबू आओ आसू को पोछ तुमें आओ खरीबू आओ आसू को पोछ तुमें आओ खरीबू आओ आसू को पोछ तुमें क्यों दिल तो जला है मेरा ये दिल तो जला है मेरा लेकिन तामन जला नहीं है दिल तो जला है मेरा तामन जला नहीं है तेरी आरजू करे वो जिसे तचीरबा नहीं है मैं यपीन कैसे कर लूँ कि तू बे वफा नहीं है कि तू बे वफा नहीं है कि तू बे वफा नहीं है और यह अद्भूट गायकी के जादू में हमनी के चाहता अने की हमेशा डूबल रहीं कलाकार के सुर्क गंगा में डूबल रहला से ही आत्मा के सुख और सुकून मिलेला ते दर्शक लोग रहुआ सब भी है संचाहद बानी तो आप सब के तरफ से इनका फिर आवे की निमंत्रन देतानी स्विकार है ज़रूर जब जब भी याद करेंगे ज़रूर आज अगी पूछतानी के भाओ जी आज आज आप बहुत हमसे पूछ पूछ के काम कर रहे हैं लेकिन हम एक बार नहीं हजार बार अपना दर्शक लोग के सामने आपके कहनी कि इट टाइम फिक्स बार नेक सलाले वे वह ठीक बात हम कहां कहाते हैं जिनका से अब हमनी के मिल दूल के ल बारिके बारे में बात करेंगें मोस्ट्ली के ज्यादा कॉमन नापी रैश यह भीमारी है गर्मियों की और हमारे भारतवर्श में बहुतinking हमने हैं यह इसलिए होता है क्योंकि वहां पसीने जादा आते हैं और वहां खुला वातावर्ण वहां मिलता नहीं है और आजकल डाइपर्स यूज़ करने की वज़े से ज्यादा देर तक पिशाप, ट्टी और पसीना अंदर ही रहता है और चमडे को गला देता है और इंफेक्शन को पूरी तरह से वहां फिला देता है इसलिए हमारे बच्चों में भारत वर्ष में स्पेशली नापी राश का ज्यादा ही प्रॉबलम आ गया है मेन इसका एक ही इलाज है कि माताओं को सुती के कपड़ यूज़ करना चाहिए चोड़े चोड़े लंगोटे यूज़ करिए जैसे जैसी टटी पिशाप करें उसको निकाल करके प्राइवेट पाथ को दो दीज़े और फिर से नया लंगोटा दाल दीज़े पाउडर बिल्कुल मत इस्तेमाल करिए वहां उस जगे पे क्योंकि पाउडर और पिशाप का कॉंबिनेशन वहां चिपक जाता है जांगो के अंदर अगर ठीक से धुलाई ना करा जाए तो वहीं किटानू बढ़ते हुए इंफेक्शिन कर देता है और चम्रे को गिला दे थर्डली अगर राश भी हो भी गया तो एक ही है कि लंगोटा भी उसमत करिये जैसे परचाप पिशाप करता है उसको सूखने दीजे दोने के बाद और कोई पाउडर कुछ मत लगाईए थोड़ा हलका सक अब आलोवीरा का जूस लगा सकते हैं या कोई भी बोरोलीन लगा सकते हैं बोरो प्लस लगा सकते हैं and after that just leave it open उसको खुला रखेगा तो उसी में उसका इलाज हो जाएगा अगर फिर भी इलाज नहीं होता है फिर प्लीज अपने दॉक्र को सला कर दूसरा कोई ना पी राश आज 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 आता हैं ते मार्केट में वो लगा दीजे में पौडर और उस जगों खुला रखेगा सूखने दीजे धोने के बाद और उसके बाद आप ऐलोवीरा का जूस लगा सकते हैं और उसके बावजूद नहीं ठीक हुआ तो फिर डॉक्र के पास जाके सला करके कोई भी डिकेटिट क्रीम लगवा सकते हैं नेक सलास से वापसी और अब चले के बाद चिठी पत्री वाला रास्ता पर याने के चिठी पत्री आप सबन के आईलबा धेर सरा एक चिठी उठाएं बेलकुल उठाई ये पढ़तानी चिठी आईलबा डाक्टर महंदर नरायन जी के स्री चन्नलाल नाका नंबर कंधाला मुझफर नगर निहां निर्देशक जी और विज्या भारती जी अजीत भाई नमस्कार महंद्र जी आपके भी नमस्कार लिखातानी कि मेरा जनम बनारस भुषवरी शित्र ग्राम पोस्ट भिशंपूर चकियां चंदवली में हुआ है और मेरा कोई गौड फादर नहीं है ऐसे निर्माता निर्देशक कंपनी को जानता हूं जिन से संपर्क करके मैं अपनी परतिवा को परदर्शित कर सकूं वैसे मैं कवी गोस्टी सम्मिलनों आकश्वानी वनारसी में गीत घजल कवीता पाठ प्रस्तूत कर चुका हूं मुझे सही मार्दर्शन दें आपके चैनल से आपके कार हम कहब कि जिसका कोई नहीं उसका तो खुदा है यारों मैंने कहता किताबों में लिखा है यारों इश्वर के क्रिपा मेला से और प्रतिभा भी इस वरे के देन से मिलेला तो जो इश्वर प्रतिभा देता है वो रास्ता भी जरूर देता है आप अपना लाइन से जुरल का कर二 कि तो करमारा कि तो के पर काल देनी तब सबस्वाल बॉल देला धूजव के बही कि अपना माण अब देख सब्स liability अब कि आपना देश के अपना माटी के पुरभिया माटी के घरिलू आउरत सब के अपना盛ा और या सब के फिसका जादा के बनादा दो धनिया का सब अपना बहिन के सुना वतानी चाची के काकी के गलत बोलता नहीं अब देखी रहुरा लोगा घर में यह अखिला फुगा कि यह कहां को बहुत दैसन कहीं है कि जगड़ा लाग जाई हमनी के मामला में मत परिलो जुटों के देखा उटी जगड़ा जुगड़ी बाटे इस कितव से आप सब के प्रणाम